Hello doston, स्वागत है आपका एक नई वीडियो पर। तो दोस्तों आज आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं कि भाई अब नए तरीक़ों से यहां पर उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में आप अपना Registration जो है वो किस तरीके से कर सकते हैं। तो भाई मेनली देखो ये वन टू वन करके मतलब एक एक प्रोसेस आपको यहाँ पे दिखाऊंगा और बताऊंगा भी, लेकिन उससे पहले आपको अपने बनाना होगा इस पर एक तरीके से आपकी लॉगिन आईडी और यूज़र पासवर्ड बनाना होगा। वो आप लोग सब लोग बहुत अच्छे से बना लेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं आएगी। तो हम सीधे यहाँ से आपको लॉगिन करके दिखाएंगे और यहीं से प्रोसेस को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले हमको यहाँ पर क्लिक करना है एंटर मोबाइल नंबर पर। तो हम यहाँ पर अपना जो मोबाइल नंबर है वो फिल कर लेते हैं और पासवर्ड फिल कर लिया हमने। उसके बाद यहाँ पर हम कैप्चा को फिल कर लेते हैं, जैसे कि हमारा जो कैप्चा है वो है फाइव, और यहाँ पर हम लॉगिन पर क्लिक करते हैं, ठीक है। और लॉगिन पर क्लिक करने के बाद हम देखते हैं कि भाई हमारा जो डैशबोर्ड पे जो हमारा जो भी लॉगिन आईडी है, जो भी इंटरफेस आया है वो देख सकते हैं आप, कुछ इस प्रकार का है। और अब हमको क्या करना है भाई, हमको करना है फार्मासिस्ट Registration. तो भाई हमको क्या करना होगा, हमको सबसे पहले यहाँ पर क्लिक करना होगा क्योंकि हमको अपना नया Registration करना है, ठीक है। तो अब हमको क्या करना है, हम करते थे इस पर क्लिक। तो दोस्तों अब हमारे सामने यहाँ पर तीन ऑप्शंस ओपन होके आते हैं। सबसे पहला है apply for registration of pharmacist, दूसरा है डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड और तीसरा ऑप्शन है व्यू Registration एप्लीकेशन स्टेटस। ये सारे तीनों ऑप्शन क्या है मैं बारी बारी से आपको अभी बताऊंगा। सबसे पहले हमको क्या करना है, आप अगर देखना चाहते हैं कि भाई आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है तो यहाँ पर क्लिक करके आप देख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। उसके बाद हमको सिर्फ और सिर्फ apply for registration of pharmacist पर क्लिक करना है। तो अभी हम सीधे उसी पर क्लिक करते हैं। तो हम जैसे ही यहाँ पर दोस्तों क्लिक करते हैं, हमसे पूछता है यहाँ पर कि आप नए पंजीकरण हेतु अनुरोध कर रहे हैं अथवा फार्मासिस्ट को अन्य काउंसिल से यूपीपीसी में ट्रांसफ़र करने हेतु अनुरोध कर रहे हैं। तो भाई अगर आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो इस पर क्लिक करना, और अगर आप नया ही Registration कर रहे हो तो भाई इस पर क्लिक करना, ठीक है। तो हमारा नया Registration है तो हम इस पर क्लिक करते हैं। तो दोस्तों फॉर्म को फिल करते समय कुछ बातें यहाँ पर पढ़ लेना, नोट में यही कुछ लिखा है कि भाई आप जो भी डिटेल है वो अपनी सही से फिल करें, उसके बाद यहाँ पर कोई भी चेंज नहीं किया जाएगा, ठीक है। ये सारी चीज़ें लिखी हैं। और उसके बाद यहाँ पर आप चाहें तो यहाँ पर सैम्पल फॉर्म को डाउनलोड कर सकते हैं कि भाई किस तरीके का सैम्पल फॉर्म है। फ़िलहाल हमने सारे सैम्पल फॉर्म देख रखे हैं और हम TELEGRAM चैनल पर भी अपने डाल देते हैं, वहाँ से आप देख लेते होंगे। तो यहाँ पर हम Registration करने वाले हैं। तो भाई आप यहाँ पर देख सकते हैं कि कुछ इस प्रकार की जो डिटेल है वो लिखी हुई है। सबसे पहले आपको यहाँ पर बेसिक डिटेल्स भरनी होती हैं, जैसे कि आप अपना नाम भरेंगे, मिडल नेम, लास्ट नेम, अपना जो भी आपका जेंडर है वो, डीओबी, प्लेस ऑफ बर्थ, ये सब आप फिल करते हैं। उसके बाद दोस्तों अपने पिता का नाम, हस्बैंड का नाम जो भी है, और रिलीजन, रिलीजन अदर अगर आपका कोई और रिलीजन है, कैटेगरी, आधार नंबर और नेशनलिटी, ये सारी चीज़ें आपको फिल करनी होती हैं बेसिक डिटेल्स में, जो कि अभी मेरी फिल यहाँ पे नहीं है, लेकिन मैं थोड़ी देर बाद इसको फिल ज़रूर करूँगा। और उसके बाद यहाँ पर दूसरा है परमानेंट एड्रेस। तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आपको परमानेंट एड्रेस भरना है, जैसे कि अपना मकान नंबर, आप कौन से विलेज में रहते हैं, आप किस लोकल में रहते हैं, लोकेलिटी का यहाँ पर आपको विवरण देना है। उसके बाद आपका जो पुलिस थाना है, पुलिस थाना कौन सा पुलिस स्टेशन आपका लगता है वो, कंट्री, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और पिन कोड के साथ, ठीक है। ये सारी चीज़ें आप भर लेंगे। उस तरह चार डिटेल में वगैरह यहाँ पर एड्रेस देना होता है, जो कि आप चाहें तो ऊपर वाला जो आप एड्रेस भरते हैं उसी की तरह आप सेम कर सकते हैं यहाँ पर क्लिक करके। लेकिन आपका कोई अगर दूसरा एड्रेस है तो भाई आप ज़रूर यहाँ पर चेंज कर देना, ठीक है। उसके बाद आपको क्या करना होगा, सिंपली से सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना और डिटेल को एक बार अच्छे से पढ़ लेना, उसके बाद ही सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करना है। तो हम सबसे पहले इस डिटेल को पूरा फिल कर लेते हैं और यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है, वो आप आराम से फिल कर पाओगे। तो हम यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देते हैं। तो दोस्तों इतनी सारी डिटेल को फिल करने के बाद अब हमको आगे का जो प्रोसेस है मतलब वो देखते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इसके बाद यहाँ पर हमको एजुकेशनल की डिटेल डालनी है, यानी कि हमको यहाँ पर शैक्षिक योग्यता की यहाँ पर डिटेल भरनी है। अब डिटेल में भरना क्या-क्या है वो भी आपको मैं पहले यहाँ पर बता देता हूँ। दोस्तों आप यहाँ पर जैसे कि देख सकते हैं कि आपको यहाँ पर जो डिटेल में सबसे पहले आपको अपनी हाई स्कूल की डिटेल भरनी है, फिर उसके बाद आपको इंटरमीडिएट की डिटेल को फिल करना है, high school, inter, D pharma. अगर आपने डी फार्मा किया है तो आप डी फार्मा की डिटेल फिल करेंगे, बी फार्मा तो अगर बी फार्मा और एम फार्मा तो एम फार्मा की डिटेल यहाँ पर फिल करनी है, ठीक है। लेकिन अब हमें आपको थोड़े यहाँ पर जो कॉलम ऊपर दिए गए हैं इसको भी थोड़ा डिटेल से आपको समझा देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर कुछ आपको यहाँ पर कॉलम वगैरह दिए गए होंगे, वो मैं आपको यहाँ पर समझा देता हूँ। जैसे कि दोस्तों आपको यहाँ पर नेम ऑफ एग्जामिनिंग बॉडी में क्या लिखना है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आप अगर यूपी बोर्ड से हैं, अगर आपने high school inter UP board से किया है तो भाई आप यहाँ पर यूपी बोर्ड इलाहाबाद फिल कर सकते हैं, ठीक है। और जो जिन्होंने सीबीएसई बोर्ड से करा है, जिसने I S I C S C board से करा है, वो भाई अपना बोर्ड जानते होंगे और वही यहाँ पर उनको अपना बोर्ड यहाँ पर फिल कर देना है। उसके बाद दोस्तों जो सेकंड ऑप्शन है वो है name of school, college and institution. भाई आपने अपना हाई स्कूल, इंटर और डी फार्मा कहाँ से किया है, तो वहाँ पर भाई आपको यहाँ पर ये अपने कॉलेज का नाम फिल करना है। उसके बाद यहाँ पर कोर्स स्टार्टेड इन ईयर, भाई कौन से ईयर में आपने अपना कोर्स स्टार्ट किया था, यानी अपना हाई स्कूल आपने किस ईयर में किया था स्टार्ट, इंटर किस ईयर में स्टार्ट किया है या डी फार्मा किस ईयर में स्टार्ट किया है, वो आपको यहाँ पर ईयर फिल कर देना है। उसके बाद यहाँ पर थोड़ी दूर पे आप देखेंगे तो भाई कौन से ईयर में आपने उस कोर्स को एंड किया है। तो भाई हाई स्कूल जो हमारा एक साल का होता है, इंटर भी हमारा एक साल का ही होता है, तो यहाँ पर हमको जिस ईयर में हम पास होते हैं या जिस ईयर में हम एंड करते हैं उस कोर्स को, यहाँ पर उसकी कोर्स की जो अवधि है यहाँ पर फिल कर देनी है। दोस्तों आगे यहाँ पर लिखा है select if C G P A is applicable. तो भाई हमारा जो यूपी बोर्ड है उसमें तो भाई कोई सी जी पी ए वगैरह नहीं होता जितना मुझे पता है भाई, ठीक है। उसके बाद आपके मार्क्स, मैक्सिमम मार्क्स भाई कितने में से ऑब्टेन्ड मार्क्स, यानी कितने नंबर आए हैं वो यहाँ पर फिल करना है। और उसके बाद आपकी जो परसेंटेज है वो ऑटोमेटिक यहाँ पर फिल होके आ जाएगी। तो दोस्तों ये रही आपकी भाई एजुकेशन की डिटेल जिसको आपको यहाँ पर फिल करना है। देन उसके बाद ये सब आप फिल कर देंगे। देन उसके बाद आपको यहाँ पर डिग्री लास्ट डिग्री जो आपने ली है भाई, ऑब्टेन करी है, उसका यहाँ पर आपको डिटेल फिल करनी है। तो पहले यहाँ पर हम एक नोट पढ़ लेते हैं भाई, नोट में क्या लिखा है। नोट में दोस्तों सीधा सीधा ये लिखा है भाई, अगर आपने, आपकी अगर आपकी हाईएस्ट क्वालिफिकेशन अगर एम फार्मा है तो भाई आपको क्या करना है, आपको एम फार्मा की जगह आपको बी फार्मा के डिटेल को फिल करना है। तो ये जो नोट है एक तरीके का, ये भाई एम फार्मा वाले स्टूडेंट के लिए है, ये कोई डी फार्मा के स्टूडेंट के लिए नहीं है ना बैचलर के स्टूडेंट के लिए, ठीक है। तो यहाँ पर सीधे सीधे यहाँ पढ़ सकते हैं कि एम फार्मा के लिए है। और उसके बाद यहाँ पर आपको क्या लिखना है भाई, आपने कौन सी डिग्री ऑब्टेन करी है। अगर आपने बी फार्मा करा है तो बी फार्मा, डी फार्मा जो भी है वो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर देंगे। उसके बाद आपको अपना इनरोलमेंट नंबर, आपको अपना रोल नंबर, स्टेट, डिस्ट्रिक्ट और कॉलेज आपने कहाँ से ये सब किया है। उसके बाद अपने कॉलेज का पिन कोड। अब इतना सब फिल करने के बाद आपको फिल करनी है भाई अपनी फाइनल ईयर की मार्कशीट। तो भाई फाइनल ईयर की मार्कशीट यानी कि अगर आपने डिप्लोमा करा है तो भाई डी फार्मा सेकेंड ईयर की मार्कशीट, और भाई अगर बी फार्मा करा है तो आपको बी फार्मा यानी फोर्थ ईयर यानी कि दो सेमेस्टर की एक ही पीडीएफ में अपलोड कर देना। उसके बाद आपको कॉलेज से अप्रूवल लेटर भाई मिलेगा, जो आप अगर नहीं मिल रहा है तो भाई कॉलेज से लो, क्योंकि इसके बिना भाई फॉर्म आगे नहीं बढ़ेगा। अगर आप ये डिटेल फिल नहीं करोगे तो भाई अगर आपने नहीं पता अगर आपको कॉलेज अप्रूवल लेटर कैसा होता है तो भाई हमारे चैनल पर उसकी वीडियो बहुत पहले ही बना के रख दी गई है, वो आप देख लेना और वहाँ से आप उसको यहाँ पर देख के कॉलेज से मांगना और यहाँ पर अपलोड कर देना। और उसके बाद दोस्तों हमको क्या करना है, जब हमने सारी डिटेल को फिल कर लेंगे तो हम यहाँ पर सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम आगे हमारी प्रोसेस मूव ऑन कर जाएगी।
तो दोस्तों यहाँ पर हमने अपनी सारी डिटेल जो थी एजुकेशन की और जो जो डॉक्यूमेंट हमसे मांगे गए थे वो हमने सारे यहाँ पे अपलोड कर दिए हैं, जैसे कि फाइनल ईयर की मार्कशीट और कॉलेज अप्रूवल लेटर, वो सारा अपलोड करने के बाद अब हमको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना है। तो हम सेव एंड नेक्स्ट पर जैसे ही दोस्तों यहाँ पर क्लिक करते हैं तो दोस्तों जैसे ही हमने सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक करा, अब हमको यहाँ पर डॉक्यूमेंट अपलोड करने को बोल रहा है। तो भाई देखो यहाँ पर सबसे अच्छी बात यहाँ पर यह है कि आपको यहाँ पर साइज वगैरह सब बता दिया जाएगा कि भाई कितने साइज का यहाँ पर फ़ोटो या सिग्नेचर और कौन सा फॉर्मेट यहाँ पर अलाउड है और वही आपका यहाँ पर पोर्टल पर लिया जाएगा। तो जैसे कि अगर मैं बात करूँ यहाँ पर फोटोग्राफ की, तो भाई यहाँ पर उन्होंने साफ-साफ बोल दिया है कि वो जे पी ई जी या जे पी जी फाइल में होना चाहिए और 50 के बी तक का चल जाएगा, यानी उसका अधिकतम साइज अगर 50 के बी है तो चल जाएगा, इक्यावन के बी होगा तो भाई वो नहीं चलेगा, 50 से कम होगा तब भी चल जाएगा, 50 से ज़्यादा जितना होगा 55, 52, 60 जितना होगा भाई वो मान्य नहीं होगा। फिर यहाँ पर अगर सिग्नेचर की बात करें तो भाई यहाँ पर अधिकतम साइज 20 के बी मांगा गया है, आप जे पी जी फाइल या जे पी ई जी फाइल किसी में भी अपलोड कर सकते हैं। फिर यहाँ पर यह हो गई बात यहाँ पर सिग्नेचर और फोटोग्राफ की। अब यहाँ पर जो मेन बात है वो है हाई स्कूल और हाई स्कूल का सर्टिफिकेट, इंटर, इंटर का सर्टिफिकेट, ये सब भाई हमको कौन से फॉर्मेट में अपलोड करने हैं। तो भाई ये हमको पीडीएफ फॉर्मेट में अपलोड करने हैं और यहाँ पर इस पीडीएफ का जो साइज है वो एक एमबी से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। यहाँ पर ये रिक्वायरमेंट यहाँ पर मांगी गई है। तो ये सारे डॉक्यूमेंट जो जो हैं वो मैं आपको यहाँ पर एक बार क्लियर कर देता हूँ। जैसे कि आप दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पर आपसे हाई स्कूल की मार्कशीट, हाई स्कूल का सर्टिफिकेट इंटरमीडिएट की मार्कशीट, इंटरमीडिएट का सर्टिफिकेट, अगर आपने डिप्लोमा कर रखा है तो डी फार्मा का यहाँ पर आपको मार्कशीट जो आपकी दो साल की होती है वो यहाँ पर अपलोड करनी है, और डी फार्मा का जो भी आपका डिप्लोमा होता है वो यहाँ पर अपलोड करना है। यही अगर आपने बैचलर डिग्री कर रखी है तो भाई आपको चारों साल की यहाँ पर मार्कशीट अपलोड करनी है और आपके पास जो डिग्री सर्टिफिकेट है वो आपको यहाँ पर अपलोड करना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों अगर आपकी एम फार्मा करा है तो भी एम फार्मा की जो सारी आपकी जो भी जितनी भी मार्कशीट होती हैं वो, और यहाँ पर प्रोविजनल सर्टिफिकेट, ठीक है। अब ये सारी चीज़ें हो गई। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं दोस्तों इंटर्नशिप। तो भाई यहाँ पर जो बी फार्मा है उनके लिए ये कोई अपेंडिक्स वाला जो लेटर है यहाँ पर वो ज़रूरी नहीं है इंटर्नशिप का, तो यहाँ पर वो अगर खाली भी छोड़ देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है। और रही बात यहाँ पर डोमिसाइल की, अगर आप देखें तो यहाँ पर ये बोला है कि अगर आपने अपना जो भी डी फार्मा है या बी फार्मा है अगर वो आपने यूपी से नहीं किया है, भाई अगर आपने यूपी से नहीं किया है किसी और स्टेट से किया है, तब आपको यहाँ पे अपना डोमिसाइल लगाना होगा, ठीक है, जो कि आपको छः महीने पुराना नहीं होना चाहिए, यहाँ पर ये रिक्वायरमेंट है। उसके बाद दोस्तों आपको अपना एक आईडी दे देनी है, चाहे आप आधार अपलोड कर सकते हैं या वोटर आईडी, ठीक है, वो यहाँ पर आप दे सकते हैं और अपलोड कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आपको देना है एफिडेविट। तो भाई एफिडेविट का जो सीन है वो आपको बता दूं कि वीडियो एफिडेविट के ऊपर बनी है चैनल पर, वहां से देख लेना। सौ रुपये के स्टाम्प पे भाई एफिडेविट बनता है, यहाँ पर अपलोड करना है, वो यहाँ पर अपलोड कर देंगे। और यहाँ पर आपको मैं बता दूं कि जो भी आपकी वोटर आईडी है उसका साइज़ जो है वो मैक्सिमम दो सौ के बी मांगा गया है। तो ये सारी चीज़ें आप अपलोड कर देना। उसके बाद यहाँ पर क्लिक कर देना और उसके बाद आपको सेव एंड नेक्स्ट पर क्लिक कर देना। तो भाई हम सबसे पहले डॉक्यूमेंट अपलोड कर देते हैं।
तो दोस्तों यहाँ पर हमने अपना पूरा फॉर्म फिल कर दिया है बहुत अच्छे से। अब हमको यहाँ पर एक बार डिटेल चेक कर लेनी है कि भाई हमने जो भी डिटेल फिल करी है वो हमारी बिल्कुल सही है या नहीं, वो बिल्कुल सही है। और यहाँ पर आप देख सकते हैं कि लिख कर आ गया है कि आवेदन सफलतापूर्वक दर्ज किया गया है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पर ओके कर देते हैं। अब बारी है यहाँ पर फ़ीस सबमिट की। तो भाई अब हमको यहाँ पर फ़ीस सबमिट करनी है और यहाँ पर टोटल हमको यहाँ पर जो फ़ीस देनी है वो देनी है एक हज़ार आठ सौ उनतीस रुपये। तो फीस का पेमेंट करने के लिए हमको यहाँ पर प्रोसीड टू पे पर क्लिक करना है। और अभी भी अगर आप अपने फॉर्म में कोई संशोधन करना चाहते हैं तो भाई एडिट एप्लीकेशन पर क्लिक कर लेना, आप वहाँ से आराम से कर पाएंगे। तो हमारा पूरा फॉर्म सही है। अब हमको सीधे प्रोसीड टू पे पर क्लिक करना है। अब यहाँ पर थोड़ी देर आपको वेट करना है जब तक आपको यहाँ पर कोई क्यूआर या यूपीआई वाला ऑप्शन नहीं दे देता तब तक के लिए। तो यहाँ पर आप दोस्तों देख सकते हैं कि भाई हमारे पास एक क्यूआर कोड दिख रहा है, बट मैं क्यूआर से यहाँ पर पेमेंट नहीं करूँगा, मैं करूँगा यूपीआई से। तो यहाँ पर आप अपनी यूपीआई फिल कर देना।
तो दोस्तों फाइनली हमारा यहाँ पर पेमेंट हो चुका है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर एप्लीकेशन फॉर्म सबमिटेड हो चुका है। यहाँ से अब हम इसको डाउनलोड कर सकते हैं, यहाँ से अपनी फ़ीस रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। अब भाई कितनी प्रोसेस हमारी उत्तर प्रदेश फार्मेसी काउंसिल में हुई है वो हमको कहाँ से पता लगेगी? वो हमको पता लगेगी दोस्तों यहाँ से, व्यू रजिस्ट्रेशन एप्लीकेशन स्टेटस से हमको पता लगेगा कि भाई हमारा किस दिन कितनी क्या प्रोसेस हो चुकी है। अगर मैं इस पर क्लिक करके आपको दिखाऊं तो दोस्तों आप यहाँ पर देख पाओगे कि भाई अभी तक हमारा, अभी ही मैंने यहाँ पर अप्लाई किया है तो अभी हमारा कुछ भी यहाँ पर वेरीफाई नहीं है। जैसे ही टाइम होगा, दिन आगे होंगे, बढ़ेंगे, एक महीना डेढ़ महीने के अंदर ये सारे वेरीफाई होने लग जाएंगे। बस यही है दोस्तों पूरी प्रोसेस, आपको ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड कोई प्रोसेस नहीं है। और यहाँ से आप अपना फॉर्म और यहाँ पर अपनी फ़ीस रिसिप्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो अगर अच्छी लगी तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर देना, और कोई भी दिक्कत हो काउंसिल में इस यहाँ पर रजिस्ट्रेशन के रिगार्डिंग, तब आप मुझसे कमेंट बॉक्स में कमेंट कर देना या INSTAGRAM पर CONTACT कर लेना, आपको वहाँ पर रिप्लाई दे दिया जाएगा। तो दोस्तों अपना ख्याल रखें, सुरक्षित रहें।